नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में। अभी की बड़ी खबर breakingnews के बारे में बात करेंगे। अभी की बड़ी खबर सरकारी कर्मचारियों को लेकर है। आपको भली भांति मालूम होगा कि सरकारी कर्मचारियों की कई मांगे हैं, कुछ प्रमुख मांगे हैं, जैसे पुरानी पेंशन। और अभी हाल ही में मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई थी कि 50 साल में पुलिसकर्मियों को रिटायर किया जा रहा है। खबरें आई थी तब मेरे द्वारा आपको दी गई थी। दूसरा बड़ा झटका है पुरानी पेंशन को लेकर। जैसा कि आप समाचार पत्र में पढ़ सकते हैं और यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है और इसमें बताया गया है कि दो कांग्रेसी राज्यों की नई पेंशन योजना को रद्द कर उनकी जगह पूर्व की पेंशन योजना लागू करने के ऐलान ने राजनीतिक सरगर्मी जरूर बढ़ा दी है। लेकिन केंद्र सरकार ने इस पर क्या जवाब दिया है? केंद्र सरकार ने कहा है और केंद्र सरकार ने स्पष्ट कर दिया, कहा नहीं स्पष्ट कर दिया है कि केंद्रीय स्तर पर इस तरह का कदम उठाने की उसकी कोई योजना नहीं है। सोमवार को लोकसभा में वित्त मंत्री ने इस बारे में पूछे गए एक सवाल का जवाब देते हुए कहा है कि उसके पास एनपीएस समाप्त करने का कोई प्रस्ताव नहीं है। इसी वर्ष पहले राजस्थान सरकार ने 23 फरवरी 2022 को अपना सालाना बजट पेश करते हुए अगले वित्त वर्ष से एनपीएस को समाप्त करने के साथ ही पुरानी पेंशन लागू कर दिया है, करने का ऐलान किया है। उसके बाद कांग्रेस पार्टी की छत्तीसगढ़ सरकार ने भी इस तरह की घोषणा कर दी है। पुरानी पेंशन व्यवस्था के तहत सेवानिवृत्त होने वाले कर्मचारियों को पेंशन देने की पूरी जिम्मेदारी सरकार या निकाय की होती है। और मैं आपको बता दूं, यही नहीं, uttarpradesh में भी ऐलान किया गया था अखिलेश यादव के द्वारा, उनकी सरकार नहीं बनी, बीजेपी रिपीट हो गई। और पंजाब में भी आम आदमी पार्टी ने घोषणा की है पुरानी पेंशन बहाल की। तो देखिए, बहाल किया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि नहीं किया जा रहा है। राजस्थान से स्टार्ट हुआ, धीरे धीरे करके सभी राज्य कर रहे हैं। लेकिन केंद्र सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि एनपीएस को रद्द करने की हमारी कोई योजना नहीं है। जब एनपीएस रद्द नहीं होगा तो ओपीएस लागू नहीं होगा, तो इसका मतलब है केंद्र सरकार ओपीएस लागू करना नहीं चाहती है। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो खबर होती है सबसे पहले मैं आपको देता हूं, समझाने का प्रयास करता हूं। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।